Hello friends, स्वागत है आप सभी का रवि सर यू के बारे में। तो चलिए आज की वीडियो को करते हैं शुरू। आज की वीडियो है उत्तराखंड एसएससी के लिए, जिसमें हम टेन प्लस टू और ग्रेजुएशन लेवल के जो सभी एग्जाम हैं उनके यहाँ पर एक हज़ार प्लस previous year question की सीरीज कर रहे हैं, जिसका यहाँ पर पार्ट थ्री आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। इस वीडियो के अंतर्गत मैं यहाँ पर पच्चीस से तीस क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, जो कि आने वाले एग्जाम जैसे ग्राम विकास अधिकारी, समूह vdo और डाटा एंट्री ऑपरेटर सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी वीडियो। तो यहाँ पर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है जो कि आपको एंड तक देखनी है और यहाँ पर से आप देखेंगे कि यहीं से क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। यहाँ पर हमने 50 क्वेश्चन तक पिछले वीडियो में कवर कर लिए हैं। आज हम इक्यावनवा क्वेश्चन करने वाले हैं। तो थर्टी इक्यावनवा क्वेश्चन है कि अंतर्राज्यीय सीमा से लगे जनपदों की कितनी संख्या है। हमें बताना है उत्तराखंड राज्य की जो सीमा है वो कितने राज्यों से लगती है। तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने लास्ट क्वेश्चन किया था कि उसमें अंतर्राष्ट्रीय यानी कि देशों के साथ सीमा लगने वाली जनपद बताए थे। अब हम यहाँ पर देखने वाले अंतर्राज्यीय सीमा। तो यहाँ पर छः जनपद हैं जो कि अंतर्राज्यीय सीमाओं से लगते हैं। अगला क्वेश्चन है बावनवा, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा जनपद कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना होगा यहाँ पर उत्तरकाशी जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो गाइज इस टाइप के क्वेश्चन जितने भी हैं उत्तराखंड के क्षेत्रफल से संबंधित और उत्तराखंड के भूगोल से संबंधित, उन सभी को मैंने यहाँ पर उनकी एक श्रृंखला चलाई रखी है जिसमें मैं उत्तराखंड के भूगोल को डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो आप वहाँ पर लिंक से देख सकते हैं, वहाँ डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, जिसकी प्लेलिस्ट यहाँ पर आपको अपने आपके फ़ोन के ऊपर राइट साइड पर आई कलर आई बटन होगा, वहाँ पर अगर आप प्रेस करेंगे तो वहाँ से आपको एक प्लेलिस्ट दिखेगी। उस प्लेलिस्ट में जाके आप सारी वीडियो उत्तराखंड की देख सकते हैं, जिस पे मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही सारी टॉपिक को डिस्कस किया है। जो आने वाली वीडियो ग्राम विकास अधिकारी जैसे सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, तो आप उनको वहाँ पर से देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद कौन सा है? तो हमें इसका आंसर बताना होगा चंपावत। चंपावत इसका राइट आंसर होगा, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो जनसंख्या सबसे ज़्यादा जो है वो हरिद्वार जिले में है स्थित, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? सबसे कम जनसंख्या, इससे पहले हमने सबसे कम क्षेत्रफल वाला, अब सबसे कम जनसंख्या, तो इसका जो आंसर होगा वो रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग जो है वो सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर 56 है आपके सामने, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की जनसंख्या कितनी थी? तो यहाँ पर जो भी आंकड़े आपको दे रखे हैं वो सब करोड़ में है, तो आप इनको करोड़ मान के चलिएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1.01 करोड़, जो कि 2011 की जनसंख्या के अनुसार उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन्थ, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का देश में कौन सा स्थान है? तो यहाँ पर जनसंख्या की दृष्टि से अगर बात करें तो उत्तराखंड का राज्य का जो स्थान आता है वो बीसवें नंबर का आता है, यानी कि ऑप्शन ग इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक जनसंख्या वाले जनपद हैं क्रमशः घटते क्रम में, यानी कि हमको बताना है सबसे अधिक जनसंख्या वाला कौन सा है, फिर उसके बाद घटते हुए क्रम में, यानी कि घटते हुए क्रम में हमने जनसंख्या वाले जनपद बताने हैं। तो सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो है हरिद्वार की, हरिद्वार के बाद देहरादून की है, देहरादून के बाद उधम सिंह नगर की है जनसंख्या, और सब फिर उसके बाद नैनीताल की। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ख ऑप्शन हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर ख है। अब हमको अगले वाले क्वेश्चन में बताना है सर्वाधिक कम जनसंख्या वाले जनपद बढ़ते क्रम में। अभी तक जो हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में पढ़ा वो घटते क्रम में था जनसंख्या का, अब हमें बताना है बढ़ते हुए क्रम में, यानी कि सबसे पहले सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद बताना है, उसके बाद बढ़ते हुए क्रम में बताना है। तो सबसे कम जो जनसंख्या है वो है रुद्रप्रयाग की, फिर चंपावत की है, फिर बागेश्वर की, फिर उत्तरकाशी। ऑप्शन घ यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 2011 के जनगणना के अनुसार राज्य का जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर है। तो घनत्व बताना है हमको एक हज़ार किलो प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने यहाँ पर जनसंख्या पाई जाती है, तो इसका आंसर होगा 189, तो घ इसका राइट आंसर होगा। इकसठवां प्रश्न देखेंगे आपके सामने है, जनसंख्या सन 2011 के अनुसार साक्षरता दर कितनी है? तो 2011 की गणना के अनुसार उत्तराखंड की जो साक्षरता दर है वो है 79.63%, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता है, सर्वाधिक साक्षरता वाला जनपद बताना है हमको, तो वो है देहरादून, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है 2011, यहाँ पर 2011 लिखा है, 2011 के अनुसार जनपद देहरादून की साक्षरता दर कितनी है? तो यहाँ पर आपको बताना है 2011 के अनुसार देहरादून जनपद की जो साक्षरता दर है वो कितनी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी ग 85.24%, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ यहाँ पर चौंसठवां, निम्न निम्नतम साक्षरता दर 2011 के अनुसार किस जनपद में है? तो हमें सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो घ, यानी कि ऊधम सिंह नगर जो है वो सबसे कम साक्षरता वाला जिला था। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार महिला साक्षरता दर है। तो महिलाओं की साक्षरता कितनी थी 2011 की जनगणना के अनुसार? तो 70.70% यहाँ पर महिला की साक्षरता दर दर्ज की गई थी 2011 में। क्योंकि ये जो जन जनगणना हुई थी 2011 में ही हुई थी, तो उसी के अनुसार हम आपको यहाँ पर आंकड़े दिए गए हैं और उन्हीं से यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है वो सेम एज इट इज़ ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अभी तक जितने भी उत्तराखंड एसएससी के पेपर हो रखे हैं उनमें ये सभी क्वेश्चन यहाँ पर पूछते हैं। तो आने वाली वीडियो में भी ये अनुमान है कि इस टाइप के क्वेश्चन और पूछे जाएंगे, तो आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं। और वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप एक काम करना है, यहाँ पर मेरा टेलीग्राम चैनल है रवि सर यूके वाले में, तो टेलीग्राम का लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। वहाँ पर आप ज्वाइन कीजिएगा और उसके बाद आप फाइल में जाएंगे तो वहाँ पर से आप इसकी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, 2011 के अनुसार पुरुष साक्षरता दर कितनी है? अभी हमने बात की इससे पहले महिला साक्षरता दर 70.70 थी। अब यहाँ पर पुरुष साक्षरता दर की बात करेंगे तो 88.33% यहाँ पर पुरुष की साक्षरता दर 2011 में थी। अगला क्वेश्चन है, साक्षरता की दृष्टि से देश में राज्य का स्थान कौन सा है? तो हमें बताना है कि साक्षरता की दृष्टि से यहाँ पर उत्तराखंड का जो देश में स्थान है वो कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर होगा इलेवेंथ, यहाँ पर ग्यारहवां स्थान है साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का स्थान। अगला क्वेश्चन है अड़सठ, देश में सर्वाधिक साक्षरता दर 2011 के अनुसार है। तो 2011 के अनुसार यहाँ पर केरल राज्य एकमात्र ऐसा राज्य था जिसकी साक्षरता दर सर्वाधिक दर्ज की गई थी, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब यहाँ पर सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन है आपके सामने, 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर है। तो ये क्वेश्चन जो 69 है इसका आंसर आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये आपका होमवर्क के लिए क्वेश्चन है, आप यहाँ पर कमेंट कीजिएगा इस क्वेश्चन को। और चलते हैं अगले क्वेश्चन के में हम। सत्तरवा क्वेश्चन है, 2011 के अनुसार देश का लिंगानुपात है। तो देश का लिंगानुपात बताना है हमको, यानी कि जो लिंगानुपात होता है वो 1000 की संख्या में हमको बताना होता है कि कितने पुरुष और कितनी महिलाएं हैं। तो 1000 अगर हम पुरुष की बात करें तो 1000 पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं, ठीक है, वो हमको बताना होता है। तो यहाँ पर अगर देश की बात करें तो 940 महिलाएं थी 1000 पुरुषों पर, ये लिंगानुपात कहलाता है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा लिंगानुपात। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को थम्स अप करके लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है सेवेंटी वन, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात है प्रति हज़ार में बताना है हमको उत्तराखंड का। इससे पहले हमने बताया था पूरे देश का बताया था जो कि नौ सौ चालीस था एक हज़ार पर। अब यहाँ पर उत्तराखंड का बताना है तो उत्तराखंड का जो है वो नौ सौ तिरसठ है जो कि एक हज़ार पर है, ठीक है। हमें बताना है अगला क्वेश्चन सेवेंटी थ्री, सर्वाधिक कम लिंगानुपात दो हज़ार ग्यारह के अनुसार है। सर्वाधिक आ, कम लिंगानुपात दो हज़ार ग्यारह के अनुसार किसका है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर भी आपको यहाँ पर होमवर्क के तौर पर यहाँ पर कमेंट बॉक्स में देना है। तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा इसका, तो मैं देखूँगा कौन कौन से लोग हैं जो कि इसका आंसर सही करता है। सेवेंटी फोर है क्वेश्चन आपके सामने, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार अल्मोड़े का लिंगानुपात कितना है? प्रति हज़ार में अल्मोड़े का लिंगानुपात बताना है। तो अल्मोड़े का जो लिंगानुपात था वो सब सर्वाधिक था उत्तराखंड में दो हज़ार ग्यारह के अनुसार, जो कि था ग्यारह सौ बयालीस, यानी कि एक हज़ार पुरुषों पर यहाँ पर अगर देखें जी महिलाओं की संख्या तो ग्यारह सौ बयालीस महिलाएं थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है जनगणना के अनुसार हरिद्वार का लिंगानुपात कितना रहा है? तो हरिद्वार का लिंगानुपात बताना है आपको, तो इसका आंसर भी आपने यहाँ पर कमेंट बॉक्स में करना है होमवर्क के तौर पर। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन, यहाँ पर तीन क्वेश्चन है जो कि आपको कमेंट बॉक्स में करना है इनके आंसर। तो आई होप आप इन सभी का क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में ज़रूर करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। तो आज की वीडियो में आज इतना ही, थैंक यू. अगले वीडियो में फिर से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा जो कि एक हज़ार प्लस की क्वेश्चन सीरीज हमारी उत्तराखंड एसएससी के लिए। तो थैंक यू सो मच.